हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम 11 जून से संबंधित उत्तर प्रदेश करंट अफेयर और इसके अलावा यूपी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे। और वीडियो के अंत में हम आपसे एक क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आपको इसकी pdf डाउनलोड करनी है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से इसकी pdf डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और दोस्तों, ये जो उत्तर प्रदेश daily current affairs का वीडियो है ये यूपी के सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप उत्तर प्रदेश के किसी भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो उत्तर प्रदेश daily current affairs का वीडियो रेगुलर जरूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का सेशन शुरू करने से पहले हम कल के क्वेश्चंस का रिवीजन करते हैं। पहला क्वेश्चन है, वर्ष 2021 का लेखक नितिन राकेश और जेरी विंड ने निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार जीतकर इतिहास रच दिया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number A, international business book of the year award. अगला क्वेश्चन है, Yamuna international airport private limited को नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट के विकास के लिए निम्न में से किस बैंक से 3,725 करोड़ रुपए की अंतिम क्रेडिट मंजूरी मिली है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, SBI। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने राज्य की महिलाओं को कोरोना वायरस बीमारी के टीके की एक खुराक लेने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए विशेष गुलाबी बूथ शुरू करने का निर्णय लिया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, उत्तर प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, देश की पहली इलेक्ट्रिक व्हीकल सिटी कौन होगा? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, केवड़िया। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा नौसेना का जहाज जून 2021 में विशाखापट्टनम के नौसेना डॉकयार्ड में 40 शानदार वर्षों तक राष्ट्र की सेवा करने के बाद सेवा मुक्त किया गया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C, INS Sandhayak. अगला क्वेश्चन है, नीति आयोग और पीरामल फाउंडेशन ने 112 आकांक्षी जिलों में किस अभियान की शुरुआत की? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, सुरक्षित हम सुरक्षित तुम। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य की फिल्म वाटर ब्यूरियल को 67वें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2021 में पर्यावरण संरक्षण पर सर्वश्रेष्ठ फिल्म राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number D, Arunachal Pradesh. अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2024 से पहले FIH hockey 5S विश्व कप की मेज़बानी कौन करेगा? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, ओमान। अगला क्वेश्चन है, जून 2021 में देश में विभिन्न मानक विकास संगठनों द्वारा अपनाए गए मानकों के तालमेल के उद्देश्य से निम्न में से कौन सी योजना शुरू की गई है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B, one nation one standard.
और अब हम शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में उत्तर प्रदेश मानवाधिकार आयोग के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शन नंबर ए है अंजनी कुमार, बी है बालकृष्ण नारायण, सी है महेंद्र सिंह और डी है शंभूनाथ। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B Balkrishna Narayan. Allahabad high court के न्यायाधीश रहे जस्टिस बी के नारायण यानी बालकृष्ण नारायण को उत्तर प्रदेश मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। राज्यपाल आनंदीबेन पटेल की ओर से जारी नियुक्ति पत्र के अनुसार आदेश जारी किया गया है। वह पदभार ग्रहण करने की तिथि से तीन वर्ष या अधिकतम सत्तर वर्ष की आयु तक अपने पद पर बने रहेंगे। तो दोस्तों ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि उत्तर प्रदेश मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष पद पर किसे नियुक्त किया गया है। तो इलाहाबाद हाईकोर्ट के जो न्यायाधीश रहे जस्टिस बी के नारायण यानी बालकृष्ण नारायण को उत्तर प्रदेश मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। और दोस्तों इसके साथ ही आपको जो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के नए अध्यक्ष अभी हाल ही में बनाए गए हैं उनका नाम भी ध्यान रखना है। तो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के नए अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? तो आपको ध्यान रखना है अरुण कुमार मिश्रा। इन्हें 2 जून 2021 को बनाया गया है। और यहाँ पर इमेज में देख सकते हैं ये हैं उत्तर प्रदेश के मानवाधिकार आयोग के नए अध्यक्ष। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने राज्य की सभी आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को स्मार्टफोन उपलब्ध कराने का निर्देश दिया है? ऑप्शन नंबर ए है उत्तर प्रदेश, बी है पंजाब, सी है राजस्थान और डी है गुजरात। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number A Uttar Pradesh. Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 8 जून 2021 को राज्य में सभी आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को स्मार्टफोन उपलब्ध कराने का निर्देश दिया। राज्य में एक लाख नवासी हजार आंगनवाड़ी केंद्र हैं जिनमें करीब 4 लाख कार्यकर्ता उपलब्ध हैं। मुख्यमंत्री ने उन बच्चों के लिए मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना भी शुरू की है जिनके माता-पिता की मृत्यु कोविड के कारण हुई है, साथ ही वे बच्चे जो गैर कोविड रोगों से पीड़ित हैं। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 8 जून 2021 को राज्य में सभी आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को स्मार्टफोन उपलब्ध कराने के निर्देश दिए हैं और वर्तमान में राज्य में एक दशमलव आठ नौ लाख आंगनवाड़ी केंद्र हैं जिसमें 4 लाख कार्यकर्ता उपलब्ध हैं। और इसके साथ ही आपको ध्यान रखना है मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना ये किस राज्य सरकार ने शुरू की है? तो ये उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने शुरू की है। अगला क्वेश्चन है, महामारी में बेहतर प्रबंधन हेतु प्रदेश में किस जनपद को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? ऑप्शन नंबर ए है झांसी, बी है कानपुर, सी है जालौन और डी है महोबा। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी महोबा।
महामारी में बेहतर प्रबंधन हेतु प्रदेश में जनपद महोबा को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान बेहतर कार्य करने जिले के अधिकारियों एवं कर्मचारियों को विधायक सदर राकेश गोस्वामी ने प्रशस्ति पत्र वितरित किए। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि महामारी में बेहतर प्रबंधन हेतु किस जनपद को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है, तो महोबा को प्रदेश में प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। अगला क्वेश्चन है, किसने वर्ष 2021 का Nature TTL photographer of the year पुरस्कार जीता है? ऑप्शन नंबर ए है जैक्सन मेरुलिन, बी है रोबिन डिबलस, सी है थॉमस विजयन और डी है इनमें से कोई नहीं। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C Thomas Vijayan. Kerala राज्य के थॉमस विजयन ने वर्ष 2021 का Nature TTL photographer of the year पुरस्कार जीता है। थॉमस विजयन को उनकी एक तस्वीर जिसमें पेड़ से चिपके एक ओरंगुटान के लिए यह सम्मान दिया गया है, जिसका शीर्षक the world is going upside down रखा गया। TTL photographer of the year प्रतियोगिता में कुल 8000 से अधिक फोटोग्राफर ने हिस्सा लिया। TTL photographer of the year पुरस्कार विजेता को 1.5 लाख रुपए की राशि दी जाती है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि वर्ष 2021 का Nature TTL photographer of the year award किसने जीता है, तो केरल राज्य के थॉमस विजयन ने ये अवार्ड जीता है। और यहाँ पर दोस्तों जो टीटीएल है इसका फुल फॉर्म क्या होता है, तो थ्रो द लेंस टीटीएल का फुल फॉर्म होता है। क्या होता है? थ्रो द लेंस, ये आपको ध्यान रखना है। और इन्हें यानी थॉमस विजयन को किस तस्वीर के लिए ये पुरस्कार दिया गया है, तो ध्यान रखना है कि एक पेड़ से चिपके हुए ओरंगुटान की तस्वीर इन्होंने ली, उसी के लिए इन्हें यह अवार्ड दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, नवीनतम जनगणना के अनुसार लेह जिले और पूरे देश में कितने दो कुबड़ वाले ऊंट दर्ज किए गए? ऑप्शन नंबर ए है 256, बी है 270, सी है दो सौ अट्ठानवे और डी है इनमें से कोई नहीं। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी दो सौ अट्ठानवे। लद्दाख में लेह ही एकमात्र ऐसी जगह है जहां भारत में दो कुबड़ वाले ऊंट देखे जा सकते हैं। ऊंट की यह प्रजाति बैक्ट्रियन कैमल के नाम से जानी जाती है, जो भारत के प्रसिद्ध सिल्क रूट और लद्दाख को इस प्राचीन व्यापार मार्ग की कड़ी के रूप में जोड़ने का एकमात्र जीवित अवशेष है। नवीनतम जनगणना के अनुसार लेह जिले और पूरे देश में दो सौ अट्ठानवे बैक्ट्रियन ऊंट हैं। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि भारत में लेह डिस्ट्रिक्ट ही एकमात्र ऐसी जगह है जहां पर दो कुबड़ वाले ऊंट पाए जाते हैं। और ये जो दो कुबड़ वाले ऊंट हैं इनकी प्रजाति का नाम क्या है, तो इन्हें बैक्ट्रियन कैमल के नाम से जाना जाता है। और नवीनतम जनगणना के अनुसार लेह जिला और पूरे देश में दो सौ अट्ठानवे बैक्ट्रियन ऊंट दर्ज किए गए हैं। और यहाँ पर आप इमेज में देख सकते हैं इस तरह के होते हैं दो कुबड़ वाले ऊंट। अगला क्वेश्चन है, असम सरकार ने वार्षिक भारत रत्न और पद्म पुरस्कारों को दोहराने का फैसला किया, जिनमें पुरस्कार विजेताओं के लिए कई लोग शामिल हैं। हर वर्ष कितने लोगों को असोम श्री भेंट की जाएगी? ऑप्शन नंबर ए है छः, बी है आठ, सी है दस और डी है बारह। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी दस। असम सरकार ने वार्षिक भारत रत्न और पद्म पुरस्कारों को दोहराने का फैसला किया है, जिसमें पुरस्कार विजेताओं के लिए कई लाभ शामिल हैं। जहां हर वर्ष समाज में महत्वपूर्ण योगदान देने वाले एक व्यक्ति को असोम रत्न, तीन को असोम विभूषण, दो को असोम भूषण और दस व्यक्तियों को असोम श्री प्रदान किया जाएगा। पुरस्कारों में क्रमशः पाँच लाख, तीन लाख, दो लाख और एक लाख रुपए दिए जाएंगे, जिसमें गंभीर बीमारी के लिए मुफ्त इलाज, देश भर में असम भवनों में मुफ्त प्रवास और राज्य परिवहन निगम की बसों में मुफ्त यात्रा जैसे लाभ शामिल हैं। तो दोस्तों, आपको ध्यान रखना है कि असम सरकार ने भारत रत्न और पद्म पुरस्कारों की तरह ही प्रदेश में कई पुरस्कारों की घोषणा की है, जिनमें प्रतिवर्ष असोम रत्न एक व्यक्ति को दिया जाएगा और तीन व्यक्तियों को असोम विभूषण और दो व्यक्तियों को असोम भूषण और दस व्यक्तियों को असोम श्री पुरस्कार प्रदान किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जीवाश्म वैज्ञानिकों के अनुसार ऑस्ट्रेलिया के बाहरी इलाके में खोजे गए पृथ्वी पर घूमने वाले सबसे बड़े डायनासोर का उपनाम क्या है? ऑप्शन नंबर ए है बार्नी, बी है ब्रोंटो, सी है अल्मा और डी है कूपर। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी कूपर। जीवाश्म वैज्ञानिकों के अनुसार ऑस्ट्रेलिया के बाहरी इलाके में खोजी गई एक विशाल डायनासोर के जीवाश्म की एक नई प्रजाति के रूप में पहचाना गया है और इसे पृथ्वी पर घूमने वाले सबसे बड़े डायनासोर के रूप में मान्यता दी गई है। ऑस्ट्रेलोटियन कॉपरेंसिस, जो लगभग 100 मिलियन वर्ष पहले रहने वाले टाइटानोसॉर परिवार का हिस्सा है, को इसकी हड्डियों के पहली बार मिलने के 15 वर्षों बाद नामित और वर्णित किया गया है। इसका उपनाम क्या है? तो कूपर इसका उपनाम है। अगला क्वेश्चन है, Jawaharlal Nehru centre for advanced scientific research के वैज्ञानिकों ने एक ए एस एन बनाने का एक दृष्टिकोण तैयार किया है। ए एस एन में एन का क्या अर्थ है? ऑप्शन नंबर ए है नेचर, बी है नेटवर्क, सी है नेचुरल और डी है न्यूट्रल। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी नेटवर्क। वैज्ञानिकों ने एक ऐसा उपकरण तैयार किया है जो मानव मस्तिष्क की संज्ञानात्मक क्रियाओं की नकल कर सकता है और कृत्रिम बुद्धि का अनुकरण करने में पारंपरिक तकनीकों की तुलना में अधिक कुशल है। यह कंप्यूटेशनल स्पीड और बिजली की खपत दक्षता को बढ़ाता है। Jawaharlal Nehru centre for advanced scientific research के वैज्ञानिकों ने एक आर्टिफिशियल सिनेप्टिक नेटवर्क ASN बनाने का एक दृष्टिकोण तैयार किया है। तो दोस्तों, आपको ध्यान रखना है कि ASN का फुल फॉर्म क्या होता है? आर्टिफिशियल सिनेप्टिक नेटवर्क इसका फुल फॉर्म होता है।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में नौसेना संचालन महानिदेशक के रूप में किसने पदभार ग्रहण किया है? ऑप्शन नंबर ए है रवनीत सिंह, बी है राजेश पेंढारकर, सी है संदीप नैथानी और डी है इनमें से कोई नहीं। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B Rajesh Pendharkar. Vice admiral Rajesh Pendharkar ने नौसेना संचालन महानिदेशक के रूप में कार्यभार ग्रहण किया है। Flag officer anti submarine warfare ASW के विशेषज्ञ हैं और उन्होंने एएसडब्ल्यू ऑफिसर के रूप में नौसेना के सीमावर्ती युद्धपोतों पर काम किया है। उन्होंने guided destroyer INS Mysore के कार्यकारी अधिकारी और प्रधान युद्ध अधिकारी के रूप में भी काम किया है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि नौसेना संचालन महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, तो वाइस एडमिरल राजेश पेंढारकर को नौसेना संचालक महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन है, जून 2021 में कौन अली मबखौत और लियोनल मेसी को पछाड़कर वर्तमान पुरुष खिलाड़ियों में दूसरे सबसे अधिक अंतर्राष्ट्रीय गोल करने वाले खिलाड़ी बन गए हैं? ऑप्शन नंबर ए है सुनील छेत्री, बी है अनिरुद्ध थापा, सी है उदांता सिंह और डी है इनमें से कोई नहीं। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number A Sunil Chhetri. Bharat की पुरुष फुटबॉल टीम के कप्तान सुनील छेत्री ने 7 जून 2021 को अली मबखौत और लियोनल मेसी को पछाड़कर वर्तमान पुरुष खिलाड़ियों में दूसरे सबसे अधिक अंतर्राष्ट्रीय गोल करने वाले खिलाड़ी बन गए हैं। कतर में फीफा विश्व कप क्वालिफायर मैच में छेत्री ने बांग्लादेश के खिलाफ यह उपलब्धि हासिल की। अब उन्हें पुरुषों के अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल में सर्वकालिक गोल करने वाले खिलाड़ियों की सूची में ग्यारहवें स्थान पर रखा गया है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि जो सुनील छेत्री हैं ये भारत की पुरुष फुटबॉल टीम के कप्तान हैं और इन्होंने अली मबखौत और लियोनल मेसी को पछाड़कर वर्तमान पुरुष खिलाड़ियों में दूसरे सबसे अधिक अंतर्राष्ट्रीय गोल करने वाले खिलाड़ी बन गए हैं। और इसके साथ ही आपको ये भी ध्यान रखना है कि अगर अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल में सर्वकालिक गोल करने वाले में देखा जाए तो ये ग्यारहवें स्थान पर हैं। तो दोस्तों ये थे 11 जून से संबंधित उत्तर प्रदेश करंट अफेयर और इसके अलावा यूपी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जो कि हमने डिस्कस किए। अब हम देखते हैं कल के वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। तो ये है कल का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था, रायमोना नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी असम। और लगभग सभी स्टूडेंट्स ने इसके सही जवाब दिए। और मैं आपसे हर रोज़ कहता हूं कि जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो सभी लोग उसका आंसर जरूर किया करो। तो ये है आज का question, Times Higher Education the Asia University ranking 2021 में King George Medical University Lucknow किस पायदान पर रहा? ऑप्शन नंबर ए है एक सौ इक्कीसवें, बी है एक सौ उनतीसवें, सी है एक सौ उनतालीसवें और डी है एक सौ उनसठवें। तो इसका जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो दोस्तों अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.